बॉलिवुट में आए दिन स्थार्स के बीच लडाईयां होती रहती हैं लेकिन रितिक रोशन और कंगना रुनौत का झखड़ा खतम होने के बचाए बढ़ता ही जा रहा है हाली में कंगना नेक इंटर्व्यू के दुरान रितिक पर काफी अरोप लगाए थे जिसके करीब एक महीने बाद रितिक का रियाक्षन आया जी हां हाली में रितिक न अपने ट्वीटर अकाउंट पर एक लेजर लिखा जिसमें उन्होंने अपने और कंगना की कॉंट्रॉवर्सी को लेकर काफी कुछ कहा कंगना का नाम दिये बिनार रितिक रोशन ने इस चिठी में अपनी और से सफाई देते हुए कहा कि वो कंगना से नीजी तौर पर कभी मिले ही नहीं इसके इलाबा भी रितिक ने काफी कुछ लिखा अब इसके बाद सभी को इंतजार था तो कंगना के रियाक्शन का लेकिन कंगना के बजाए उनकी भेल ने रितिक पर पलड़ बाट किया जी हाँ उनने रितिक रौशन के सोचल मीडिया पर शेयर किये गए लंबे चौड स्टेटमन पर रंगोली ने काफी ट्वीट किये और रितिक के दिये सबूतों को जूटा साविक किया है रंगोली ने बाक तु बाग काई ट्वीट किये पहला ट्वीट Posting the mail from Ritik to Kangna, here not for pretty gossip but to show that he use ipad for communication with her not the laptop 2. Tweet Ritik gave his laptop for private forensic investigation which he paid for not his ipad. Any guesses? Why? 3. Tweet In your statement, you said Kangna released a photoshopped picture 4. Tweet If you are talking about this picture, we don't know who released it but what do you mean by photoshop? 5. Rangoli यही नहीं थमी उन्होने इसके बाद भी काई ट्वीट किये जैसे Stop not you, who has grabbed Kangna's waist like a creep and smelling her neck, who seemed disinterested 6. इसके बाद Rangoli ने रितिक की ex-wife Suzanne को भी नहीं छोडा, उनके बारे में कहा की So what if, your ex-wife was there? I don't know but we all read rumors about her affair with your friend. Please prove this is photoshopped Could your wife stop you from having multiple affairs under her nose? Why you always hide behind her? तो देखा आपने अब भई ये तो वक्त ही बताएगा आखिर कौन सच्चा है और कौन जूटा वैसे आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके बताना मत भूएगा तब तक के लिए देखते रहें न्यूज एक्सप्रेस झाल